हलो स्टुडेंट्स, वेल्कम बेक टुदी क्लास, शो इन अवर लास्ट लेक्चर वी वेल रिस्कसिंग अबाउट थियेरी ओफ स्पोन्टानियस जन्रेशन स्पोन्टानियस जन्रेशन नी थियेरी अथवा तो एग बायोजिनेसिस वीसेन नुँडिस्कसन आपने लास्ट लेक्चर मां करता था आपने एक experiment डिसकस करियो तो ready and fly experiment कि जे ready द्वारा करवा माई वो तो के matter नी अंदर जे fly छे developed थाती ती के माँची थाती तो के fly ना एग माँची मेटर माँची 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 छे developed नो थाती ओए experiment आपने लास्ट लेक्चे माँची डिसकस करियो तो So now we will discuss more arguments about this theory of spontaneous generation The next is the contribution of Anthony Van Levenhook and Louis Joblot Okay, आपने नुशु contribution छे spontaneous generation नी theory matter So, the Levenhooks later discovery of bacteria animalcules Okay, animalcules ना मिनिंग सु छे तो के microscopic size ना जे organisms छे जे animals छे ने सु के बाई Animalcules Okay, एक दम माईनुट साइज ना जे animals छे They are known as the animalcules So, the Levenhooks later discovery of bacteria animalcules As they were called, they revived the argument over the spontaneous generation On the microscopic level Okay, microorganism ना level उपर spontaneous generation कोही रिटे थाय छे ये field मां Anthony Van Levenhook के वर्क कर दो Although he believed that his newly discovered forms came from the surrounding air Okay, Levenhook ने ये उज बिलिव करतो तो Okay, जे ये काए पन नवा जे living form नवा बेक्टेरिया जोहा मड़े छे मीडिया माई क्यां थी आई वाहसे surrounding air माँ थी ये उज बिलिव करतो जटो Okay, birth Levenhook perform the no systematic study to prove it Okay, येने experiments कहीरा systematic study कहीरी इवस्तुने प्रूव करवा माटे जे ये काए पन नवा ओर्गेनिजम्स ग्रोव थाई छे Okay, नवी life matter नी अंदर आवती हसे तो ये surrounding air माथी आवे छे Okay, नवा बेक्टेरिया कोई मीडिया माँ ग्रोव थाई छे तो ये surrounding air माथी आई वाचे ये प्रूव करवा माटे एने घणा बदा experiment कानी बदी स्टाडिस काई री Another view shortly developed Okay, many individuals believed that non-living material of animal or vegetable origin held a vital or life generating force that could give rise to the animal cues Okay, एक बीजो येवा view आईवो के जे काए पन non-living material छे Okay, animal नू अथवा तो vegetable नू Okay, plant नू जे काई पन non-living material छे They contain the vital or life generating force Okay, एनी पास एवा फोर्स छे वी energy छे के जे न लाइफ ने एनी अंदर जनरेट करी सके एवो एक विजो आईवो Okay, वी एक विजी आर्गूमेंट आईवी के सुकिदू के animal छे अथवा तो plant छे एनू वेस्ट छे Non-living material छे माथी जनरेट थे लू Okay, एनी पास एवी एबिलिटी छे के ए नवा organism ने Okay, एनी मल क्योज ने एनी अंदर थी जनरेट करी सके Okay एस फ्रूफ दे साइट देट माइक्रोर्गिनिजम इवेंचुली अपियर इन दी बोईल्ड एक्स्ट्रेक्ट एन इंफूजन्स ओफ हे एंड मीट Okay, बोईल्ड एक्स्ट्रेक्ट हाँ से अब हे नो अथवा तो मीट नो के हे एटले सुकू उखा सेग दां Okay, अने मीट एटले कें एनीमल नू मास छे कही है आपड़े Okay, सो मीट नी अंदर हे नी अंदर एनो बोईल्ड एक्स्ट्रेक्ट हाँ तो यहमा माइक्रोर्गिनिजम नो ग्रोथ जो आमेलो बच्छी तोके इंफ्यूजन्स ओफ एन, मीट एनी अंदर पॉन माइक्रोर्गिनिजम नो ग्रोथ जो आमेलो So, आप बदान एने एज़ प्रोफ आइपू के एनीमल अने प्लांट ना नोन लिविंग मर्टिरियल माँ पॉन एबिलीटी छे एनोर्जी छे के जे बीजा माइक्रोर्गिनिजम ने ओर एनीमल क्यूस ने एनी उपग्रो करी सके नाओ बीजो एक एक एक्स्पेरिमेंट आई वो इन 1711 ति लुईस जोबलोट फाउंड को अंटाडिक्टरी एविदेंस वेन ही अब्सावड देट टाइटली एकदम स्टोप थाई गया आफ्टर दी बोईलिंग रिमेंड फ्री ओफ दी माइक्रोर्गिनिजम्स ओके एमां माइक्रोर्गिनिजम्स फ्री करी नाई कुए ने तो जे काई पन इन्फ्यूजन छे पन स्टोप थाई गया इमीडियाटली आई सुछे तो के के लुईस जोबलोट नो एक्स्पिरिमेंट आवा घणा बदा एक्स्पिरिमेंट आपना इहां डिसकस करवाना छे के जे स्पोन्टानियस जन्रेशन नी थियरी उपर पोता ना व्यू आपसे ना थी नेक्सित आपसे एक्स्पिरिमेंट अफ़ नीदम एन्ड स्पलेन जानी यहीं आपसे पूंछे। ग्रेवी लिदी ओके जरने लिप्ण आधने गरम करेली हती फ्रोम टी है कर दोपाइरें इनए गरम करेली हती एन्ट ट्रानस्फर्फ द टिप्रा माइए नहीं पर भूच लगा विदिद मिश्च आधने बुच लगा विदिदू है diverse microscopic organisms in the broth. So, थोड़ा दिवस पची एने जोयू तो एमा इप्रोथ नी अंदर खनो बदो microorganism नो ग्रोथ जोहा मलएडो, okay? diverse microscopic organisms means अलग-अलग प्रकार ना microscopic organisms नो एमा ग्रोथ जोहा मलएडो, अलग-अलग microorganisms नो. And hence, he concluded that microbes arose spontaneously from the meat. So, एने आ उब्जर्वेशन नो पर सी सू conclusion आईपू के आजे काई पर microorganism medium मा ग्रोथ याए spontaneously meat माथी generated थिया छे वो एने conclusion आईपू, okay? निधम में सू conclusion आईपू के microorganism spontaneously meat माथी generated थाई सके छे, okay? Now, इस पेलेंजानी एक्सपरिमेंट, okay? आईया जे आपेलो छेहिशू छे स्पेरेंजानी नो एक्सपरिमेंट, so दे टूक दी ग्रेवी इन दी बोईल्ड, okay? जिन फ्लास्की सिल्ड, एक फ्लास्क के बोटो सिल्ड करेलो और बीजो फ्लास्क एने ओपन राहिको, so ग्रेवी इन टीमिंग विद माइक्रो ओर्गेनिजम्स, okay? जे फ्लास्क ने आप ओपन राखवा माईवो तो एना अंदर बहु बदा माइक्रो ओर्गेनिजम्स नो ग्रोथ जोवा माईवो एनी कंपेर माजे सेकंड फ्लास्क जेने सिल्ड लगावे लुचे, it was free of माइक्रो ओर्गेनिजम्स, okay? एनी अंदर एक पन ब्रकाना माइक्रो ओर्गेनिजम्स नो ग्रोथ जोवा माईवो, नहीं, okay? स्पलेंजानी नो एक्स्प्रिमेंट, now, 20 यर लेटर फ्रोम दी निदम्स एक्स्प्रिमेंट, अ इतलीयन साइंटिस्ट लेजरो, स्पलेंजानी, questioned the experiments of निदम्स and suggested that, microbes has probably entered into the muttern gravy from air. Okay, 20 यर पछी स्पलेंजानी आना जे निदम्स नो एक्स्प्रिमेंट चेने यह नहीं जे कंक्लूजन आई पोतु के आईक्रोगेनिजम्स मीट माथी अराइस थिया ऊके उपपर एन्हे क्वेस्ट्यन काई रो एंड वी सजेस्टेड देड मायक्रोब्स हैड प्रोबेबली एंटर इन्टू थी मुटन ग्रेवी फ्रोम एइर ओके मुटन ग्रेवी मां म पच्छी एने बूच लगे उतु ओके पच्छी एने सीगी कई रूतु सो बिट्वीन इन बिट्वीन टाइम मां माइक्रो ओल्गिनिजम्स एर माथी फ्लास्क नी अंदर एंटर थाई गया होई सक्या सो फफर्वर्म्ड़ एंदर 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 늘 Пराउप्रोम्ड शीमिलरर एंदर एंदरन एंदर भिफ ब्रो नोचि जेट ऑनिजम्स जो शेलिटर इंडर 4 खhouरो मेल एंदर एंज पर्आप ओलत टाल्यसमी चा उर आर लोगे श्चानियशेट all निया चुलिक्षिन ईल जाए लुकाम सेमीः नाल्या फैले कमवाबशे दो अध्यासी पखे दोख्वार्स चुलिक और लुक्षिनी अध्यार में वडिक्यम काउसी игра प्रीमए खेल रख जञा ने ये सिही यह इन्य एक्सपोजर नहीं मड़े सो दी माईक्रोब्स विल फेल टू अपेर इंटु मातन ग्रेवी मॉतन ग्रेवी नी अंदर मायक्रोब्स नो ग्रोथ जोवा मैड़ो ओके माईक्रोब्स ग्रोथ ना थाई सीगा निदम रिस्पॉंडेट टू इस बाइ अर्गुमेंट अगर स्पेलें जानी नो एक्स्पॉमेंट पर जो यो के यहने बी अलग लोग फ्लास्क लीदा एकने सील रहेखो एकने ओपन रहेखो तो ओपन हो तो एमा ग्रोथ जो आ महिडो बट आजे सील्ड फ्लास्क ट्रानी तो पाझच अंदर बिल्कुल माइकरो और्गेनिजमनो ग्रोथ जोहा नहुं महिडो फ्लास्क लिए बाइस पेलें जानी अर्गुमेंट कहिए लिए विए जिए अँर्गुमेंट कहिए लिए ना उपर पाचुं निदम है ऑल्गुमेंट कहिए लिए न। दी एक्सेशि आइने सूखी थू तो के बहु वदार हीटिंग कई रूतु बुरत नूँ स्पिलेंज आनिये जा रॉत्नु रॉतिन कई रूतु तो ये बहु वदार हीटिंग ना कारने सूथ यु तो के एर मा जा वेजिटेटिव फोर्स और इलस्टिसिटी हती ये निके जे लाइफ ने जनरेट करवानी एर नी एबिलीटी हती है खतम थेगी और अने एना लिजे एनी अंदर माइक्रो अल्गेजम नो ग्रोथ नो जोवा महीड़ मिडियम नी अंदर एक्सेसी वीटिंग ना लिजे ग्रोथ जोवा नो महीड़ स्पेलें जानी देन एक्सपोजड दी हीटेड फ्लास्क टु एर सु किदू निधमें किदू के एक्सेसी वीटिंग ना लिजे ब्रोथ नी अंदर ग्रोथ जोवा न थिमाईड़ एक्सपोजड ने पाचो एर ना एक्सपोजड ना एक्सपोजड ना आईको विच रिजल्डेड इन्टू दी डेवलोपमेंट ओफ दी माइक्रो ओर्गेनिजम्स एक्सपोजड एर नू जेवू मेड़ू फ्लास्क नी अंदर मल मिडियम नी अंदर पाच्छा माइक्रो ओर्गेनिजम्स नो ग्रोथ चालू थाईग्यों माइक्रो ओर्गेनिजम्स नो ग्रोथ पच्छी जोवा मेड़ू यू केन सी दी हीर दी फिगर ओके अहन्या जे एक्स्प्रिमेंट आपन डिसकस कई रोस पलें जानी नो यू पेलो छे ओके नीचे नी फिगर जो ब्रोथ हीटेड ओके फ्लास्क सील करेलो तो तो ग्रोथ नो जोवा मेड़ू देन यी ओपन दी फ्लास्क तो अगेन जे मिडियम जे नी अंदर एक्दम एक्सेसिव माइक्रो अगेनिसम्स नो ग्रोथ जोवा मड़े छे ओके तो दीजिस दी ओल स्पलेन जानीस एक्सप्रेमेंट मिन वाइल दी लुरेंट लेववोईजर रिकोगनाज़ड दी इंपोर्तन्स ओफ दी ओक्सीजन फुर्थ लाइफ ओफ एनिमल ओके आनी साथे साथे बीजा एक्सप्रेमेंट पन थता आसे शो लुरेंट और्गिनिजम ने कोई पन लिविंग एनिमल ने लिविंग रेवा माटे ओक्सीजन नू इमपोटनस छे लाइफ माटे ओक्सीजन नू शुँ इमपोटनस छे एहने रिकोगनाइज कई रुको ने लुरेंट लेवो इसरने आखो पेलेंजानी नो जा एक्सीजन ने क्रिटीसाइज करवा में डालोको के तारों एक्सीजन खोटो छे केमके ओक्सीजन नी अविलेबिलेटी इमपोर्टन छे लाइफ माटे औने जे शिल्डी फ्लास कातो यहनी अंदर ओक्सीजन तो एंटर धा न सके सो अक्सिजन नी एपसंस नाली दे हमा माइक्रोब्स ना ग्रोथ नो जो आमालो हो यह उपन होई साके ओके सो दिस पलेंजानी एक्स्प्रिमेंट ओन इस पॉन्तानियस चनरेशन वोज क्रिटिक साइज जो दू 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 अन अवैलेबिलिटी ओफ ऑक्सिजन अक्सिजन नी अवैलेबिलिटी इंपोर्टन छे माइक्रोब्स ना ग्रोथ माटे और कोई पन लिविंग ओर्गिनिजम ना ग्रोथ माटे यह खबर पड़िगी अवैलेबिलिटी ओफ यह खबर पन अगर कंड़क्त थी आई कोई रित्य थी आदो के इन्दी प्रेजंस ओफ फिल्टरड एर ओके एक्स्प्रिमेंट प्रोवाइडेट थी फिल्टर एर के फिल्टर एर नो यूस करवा मैं डालो को निति आः नी प्रेजंस आंज के ब्ल्क टाँ की मैं अखब के श्यों फ रियँस प्रेजृ कि यौ्द सुनक भोगी प्रेजंस प्रेजंट ने थी लिमेटेशन मसा अंड ने कि हैसप्रमे जानिया ये आखो एक्ष्मेमेंट कई रो इन जिबेङ्टेशन क evaluation के अवंग संसु एक्ष्विंग टो ओंप अथेसों बहा गांटिय्क वागियाे कि तोसी सिंस्परेज देप्रिसजन केवने निया बिन जबल सकते में इन अलुकंटियम्टर हो अवरकम करवा माटे सू कही रहू तो के फिल्टर देर यूस कही रही okay so now the experiment of the schools and swan okay France schools devised an experiment in which the air was allowed to enter into the heated infusion only after passage through the strong acid or strong alkali okay same condition मैं ने experiment चलू कही रहू but he provided the filtered air okay एकदम फिल्टर डेर यूस कही रही कही रही तो के एर ने फ्लास्क नी अंदर एंटर करवा दी but after passing through strong acid or strong alkali so strong acid अज़ पाद ज्यार एर पास थासे तो शू थासे तो के एनी अंदर जे काई पर microorganisms प्रेजंट छे बदा नू देर्थ सही जासे okay so due to the this strong acid strong alkali माथी एर ने पास कर सू एटले एर फिल्टर डेर थाई जासे okay microorganism free air थाई जासे so अभी एर ने एने फ्लास्क नी अंदर okay हीटेड जे काई पन आपने मीट एक्स्रेक छे एनी अंदर एने आभी एर पास कही now theodore swan performed an experiment in which the air was allowed to enter into the flask of the broth after passage through the heated glass tube okay बीजो scientist छे theodore swan एने फिल्टर करवा माटे शू कही रू तो से ओके सो एर ने फिल्टर करवा माटे नी बनने ही अलग अलग रीत यूज कही रू जे अने स्वान एसू कही रू तो के एर ने heated glass tube माथी पास कही so microbes did not appear in the broth okay so आभी एर पास कही दी एना लिजे सो थी तो के आना experiment ना end मा microorganism कोई पन प्रकार ना ब्रोथ नी अंदर अपकियर नो थिया okay जो आ नो माइडा now however the advocates on the spontaneous generation raised the argument that okay अवे आमा बीजा पन argument वड़ी आना experiment उपपा पन argument कही रालो कोई okay so कि दू तो के किया the generation was advocates on the spontaneous generation raised the argument that alkali or heat okay acid, alkali or heat destroyed the life-giving power of air आनना जे experiment कही रो एनी उपपर सु question कही रो क्या आने acid यूज कही रो तू alkali यूज कही रो तू अथवा तो heat यूज कही रो तू एनना लिजे air नो life-giving power जे छे ए डिस्ट्रोई थाई जाई जे एवो question उपगई रो okay सु आना एक्स्पेमेंट उपपण एनने argument कही री लोको है के तमे जे acid, alkali यूज कही रो तू heat यूज करो छो एनना लिजे air नो living, life-giving power छे डिस्ट्रोई थाई जे छे एनना लिजे organisms ग्रो नथी सही सकता okay so nevertheless the swan responded to this objection by exposing the frog to the heated air okay स्वान ना एक्स्पेमेंट बाएने सु कही रू तो के air ने खाली glass tube माधी पास करी ने heat कही री थी so आन जे काई पन question उभो थी okay heat ना लिजे life-giving power एननो डिस्ट्रोई थाई जाई छे तो एनने objection करवा माटे okay एननी सामय प्रूफ आव आपवा माटे स्वाने सु कही रू तो okay exposing the frog okay frog एटले के देठकाने एनने heated air माराई को okay एक closed container माराई को और एननी अंदर heated air पास कही री so which could still remain alive heated air नो यूज कर इने पन ही देठको survive करी साई को means this explains that drastic treatment of air does not destroy its life-giving power okay heated air आप पी तो पर frog survive करी सके छे एननो मीनिंग सु थाई तो okay heating treatment आपी अथवा तो AC डालकली नी जे काई पर treatment आपी छी आपना एर ने तो एनना लिदे एननो life-giving power काई destroy न थिये था okay एना माटेनू evidence आप एक्सेप्रीमेंट उपर थी मडी जाई जे okay now the next experiment कोना अचे okay Scroder and Van Dutch okay Scroder H. Scroder and T. Van Dutch perform the most convincing experiment to resolve the objection okay in the alteration of life-giving power of the air okay and एक most convincing means के easily बदा एक्सेप्ट करी सके वो experiment पर्फोर्म कही रो जे काई परा alteration of life-giving power of earth एनू जे problem हतो okay एनने phase करवा माटे याने जे experiment कही रो most convincing experiment हतो they passed the air through the glass tube containing the cotton wool and they allow it to reach into the heated infusion or broth okay एनने सू कही रो एनने filter करवा माटे simply एनने सू यूस कही रो wool okay cotton wool रू नो यूस कही रो खाली रू माथी एर ने पास कही री तो एर ने पास करी अने एने पछी ब्रोथ नी अंदर एंटर थवा दी so the cotton filter दी the microbes and thus the broth remained श्टराई ग्रोः ने अने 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 पासhosू अने डी खाली है ब्रोथ ने अन्दर अ्दर पास थे एको यूद आने अने कोई प्रकाणो दी यूजज ओफ कोटन प्लग इन्दी माइक्रोब आयलोची कामने टेस्ट्यूब ने प्लग करिये छे कोटन थी फ्लास्क छे बदाने कोटन प्लग करिये छे एनी सरुवाद क्या थी थाइती तो क्या स्रोडर अने वांट डॉज ना एक्स्परिमेंट थी ओके लोक ये प्लॉब आप्स्पोम करिये तो ओके सो एना उपर थी फ्लाग नीडिस्कावरी थाइए एनो मीनिंग सुथाइटो का ना नोल सिव लिवें वेक्रोडर माति माइक्रोडिम ना थी थाइजा बह एर माधिये कैनी जय रिवें यह माइक्रोडियजब आवी जा जाेज आई आ ना लिदे यहां ग्रोज जुआ अले छे आ नाओ धी नेक्स्ट इज दी प्रूफ ऑफ बायोजिनेस सीस्थ बायोजिनेस इस बिजा लूजिनेसिट मती बिजा लिविंग अर्गेनिजम जनर थाय छे, यहें प्रूफ छे पास्चर दा एक्स्पेमेंट मर्ती आपने लुइस पास्चर और फ्रेंच साइन्टिस्ट बिकेम दी इंटरस्टेड इन्टु दी ओन्गोइंग डिबेट ओवर दी ओरीजिन ओफ माइक्रोब्स अन्या यहां बदू डिबेट चालतो थो के माइक्रो ओर्गेनिसम छे क्यां थी आवया चे अन्या ओपर डिबेट आवधा इस पाइन्टिस्ट नू चाली रही हुतु तो एन्ने एमा इंटरस्ट पईड़ो लुइस पास्चर नौगे डियूरिंग हीस स्टडिस ओन्दी रोल ओफ माइक्रोब्स इन्दी आलकोहल मेकिंग इस स्टडिस ओहरतो तो एन्नु वर्क चालू होतु क्यां चालू होतु तो क्यां चालू होतु तो क्यां माइक्रोब्नावा माटे और अलकोहल बनावा माटे माइक्रोब्नावा माटे माइक्रोब्नावा माटे शू रोल छे एन्ना उपर एन्नु स्टडिस चालू होतु सो एनु स्टडी तो बीजे चालू होतू पड़ एने आवा डीबेट मां इंट्रेस्ट पही रोके यहां का एक डीबेट चाली रही छे ओके सो मिनवाइल तो पही यहां होतू एक इंट्रेटी सचाली तो बीजे पह था रही बेट यहां में इनेिय चाली पंपडिपके से लुए। ती logic adopted and the data presented by him irritated the Lewis Pasteur एने जेक आई पन logic आई पूतु एना spontaneous generation ना report मा ए logic अने जेक data एने रिप्रेजन्ट केरो तो एना थी आजे Lewis Pasteur से irritated ते गया and who in turn performed a series of experiments to set a full point on the theory of a biogenesis एने घणा बदा experiment करी चालू करी दिदा बहु बदा experiment performed कही रहा to set a full point on the theory of a biogenesis क्या ओ a biogenesis ने theory छेना उपर full stop मुखवा माटे एने बहु बदा series of experiments कही रहा क्या आपची ए बायोजीनेसिस उपर काई discussion थावूच नो जोई so the pasture took the flask with narrow ghost neck opening and filled them with broth and then heated them okay अजे ghost neck opening वाड़ो एक flask लिदो okay एक flask लिदो okay आउपननु जे नेक हतू एकदम खुलू राखवा माईवू पन इनेरो हतू और एनी अंदर थी एकदम untreated air unfiltered air जे बायानी एर छेने easily एनी अंदर पास थेजाके बायान निकडी सके एवी रितनाज राइको कोई पन ब्रकानु बूच के cotton block के काई करवा माईवू नोटू okay नाउ but the microbes were trapped into the u cows of the goose neck flask okay flask मा जे उपनना भाग मा यू कव उतो एमा microorganism trapped थेग्या unfiltered air IPT microorganism air नी अंदर प्रेजन हता but the trap थेग्या क्या तो क्या जे u cow neck to the microorganism trap थेग्या and these microbes could not reach up to the growth आवा microorganism चे ब्रोथ सुधी पोची न सेका and he further said that dust particles in the air carry the microbes okay अहिया अगर कोई microorganism नो ग्रोथ जोआ मड़े तो येने सुकिदू तो के air particle चे छे एनी आरे dust particle चे एर माँ dust नी साथ ये microorganism केरी थाई चे okay dust चे ये microorganism ने केरी करे चे उपन आने की धुआ के Lewis pasture so you can see here this is the experiment of the Lewis pasture ब्रोथ is boiled अहिया उपर जे चे इसू छे नेरो गोज नेक ओपनिंग okay flask चे के जेननी पासे एकदम उपर नुँ नेरो चे एनू ओपनिंग okay अने या जे यू शेप नो कओ छे या microorganism ट्रेप थाई जाई चे so ब्रोथ is boiled ब्रोथ रिमेंस फ्री ओफ मैक्रो ओर्गिनिजम उपर ना नेरो ओपनिंग ना काणे okay अना जे यू शेप नू ओपनिंग छे ना काणे मैक्रो ओर्गिनिजम फ्रीज रियो ब्रोथ केमके मैक्रोब छे यू कओ मां ट्रेप थाई जाथा था ना दी कौट नेक इस रिमोड ओके सेइम फ्राश छे नू पर नुजे कौट नेक चे रिमोड करिना का गाई हू तो मैक्रो ओर्गिनिजम नो ग्रोथ इजीली जुआ मेड़ ब्रोथ नियंदर okay so this was the experiment of the pasture, Lewis pasture now the John Tyndall a English physicist and follower of the pasture performed an experiment to disprove the belief that the heat used for the sterilization destroys the vital force of the egg okay पच्छी आगर पन घणा बदा experiments थिया एक जुन डिंडल नाम नो फ्रेंच physicist छे also follower of pasture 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 नो follower पन होतो एनने experiment performed कहेरा to disapprove the belief okay आगर जे belief होतो heat ना लिदे heat जे sterilization माटे यूस कही रिती एनना लिदे एर मा जे life giving power छे vital force छे destroy थोई जे जे आगर मानवा मा आउतुद so आ थोट ने डिस अप्रूव करवा माटे जोन टिंडल ले experiments कही रहा अने आ थोट ने डिस अप्रूव करी नाई खो के heat ना लिदे और heat नो sterilization माटे आपने यूस करी तो एर नो vital force destroy थाई जे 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 कुलनो थी okay so these are the all the theories for the spontaneous generation के ये biogenesis और ये विशे जे काई पन debate थाई जे काई पन experiments थे spontaneous generation माटे ना ये बधा विशे आपने ये डिसकस कही रूँ clear so in our next lecture we will discuss about the next topic the germ theory of disease okay and I wish I had to discuss curry soon thank you so much students for watching this video and if you have any doubt then please ask in the comment box thank you